Okay, what I am trying to tell you is कि विलन ने एक पॉइंट दिया है, वो मुझे बार बार बोल रहा है कि सर आपने बोला था कि आप N L P neuro linguistic programming techniques के साथ आप हमारी हेल्प करेंगे और हमें वो जो पंद्रह officer like qualities हैं वो हमारे अंदर इम्बाइब करने की कोशिश करेंगे ताकि हम एसएसबी में उसको पास हो सकें। तो I maintain that only. I am trying to tell you the first thing before I actually start teaching you what SSB was or is. तो मैं पहले आपको ये पंद्रह qualities जो वो आपका असेसर है, चाहे वो आईओ है या जीटीओ है या फिर आपका साइकोलॉजिस्ट है, वो जो पंद्रह qualities आपके अंदर ढूंढ रहा है बाय वेरियस मेथड्स, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो qualities आपके अंदर इम्बाइब कर दी जाएं बाय वेरियस टेक्निक्स। तो ये जो विलन नाम का एक कैंडिडेट जो हमारे साथ है, वो तीसरी या चौथी बार मुझे ये बोल चुका है कि सर आपने, हम तो वेट कर रहे हैं कि आप एनएलपी कब हमें सिखाओगे। तो आज मैं उसका जवाब देना चाहता हूँ बिफोर I proceed further. आप जो इस ग्रुप में मेरे पास आए हो, मैंने आपके ऊपर एनएलपीज ऑलरेडी शुरू कर दी हैं। एनएलपीज ये साइकोलॉजिकल टेक्निक्स हैं, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि फिज़िक्स की अगर ओम्स लॉ था या Newton second law of motion था तो उसका एक डेफिनेट आंसर है जो जवाब मैं आपको दे दूं, जिसको पढ़ के आप याद करके एसएसबी में पास हो जाएंगे। ये आपका परसोना है, ये आपका माइंड है जिसके ऊपर मैं काम कर रहा हूँ। और अभी चूंकि इन्होंने एक 800 पेज की मुझे ई बुक दिखाई थी जो मैंने पढ़ी हुई है और मुझे बोला सर इसको कैसे यूज़ करना है, तो ये आप टेंशन आप छोड़ दो। एनएलपी टेक्निक्स या साइकोमेट्रिक टेक्निक्स या हैरिसन असेसमेंट या कोई दूसरा जो है वो यूज़ करना है, वो मैं कर रहा हूँ। जो मैंने पहले दिन से आपको बोला था कि आप अपना ग्रुप बनाइए और ग्रुप में ऐसे ऐसे करके आप सब्जेक्ट्स बांटिए, ग्रुप की लीडरशिप हर एक सेशन में डिफरेंट आदमी को दीजिए, उसकी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होनी चाहिए, वो क्या करना चाहिए आके, वो सब चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। This is an NLP technique. क्योंकि कल तक आप अकेले घर में बैठे किताबों के साथ पढ़ रहे हैं, आज आप ग्रुप में बोल रहे हैं, you started speaking. So moment you start speaking, speaking के लिए आपको खुद अपनी तैयारी भी करनी पड़ेगी। जो आपका सब्जेक्ट है, जिसकी जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिस दिन आप चेयरमैन हैं उस ग्रुप के लीडर हैं, उस दिन जो पढ़ाना है वो भी आप तैयारी करके आएंगे, तो आपको बोलने की प्रैक्टिस हो जाएगी। प्लस अगर कोई दूसरे का भी है तो चूंकि ग्रुप में बैठे हैं तो आपने उसके बारे में बोलना है उस सब्जेक्ट के, तो उस सब्जेक्ट के बारे में आप तभी बोल सकते हैं आप उसकी तैयारी करके आओगे। तो इससे, जैसे एक छोटे तौर पे मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, इससे आपका कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़ गया।
आपका कॉन्फिडेंस बढ़ गया, आपका इनिशिएटिव बढ़ गया, आपकी जो क्षमता थी दूसरों को इन्फ्लुएंस करने की वो बढ़ गई, आपकी सोशल अडेप्टेबिलिटी बढ़ गई। तो इस तरीके से जो मैं आपको ग्रुप बना के बात करने की बोल रहा हूँ वो automatically I am already doing NLP on you. आप जब किसी एकेडमी में एसएसबी की ट्रेनिंग लेने जाते हैं तो वो आपको ग्रुप बना के ऐसे करने की कोई बात नहीं करता, वो सिर्फ आपकी क्लास लेते हैं या ग्रुप डिस्कशन के टाइम पे आपको एक साथ बिठाते हैं। तो मैं तो आपका हर सब्जेक्ट में वही करवा रहा हूँ ताकि आपका वो पंद्रह QUALITIES हैं बारी बारी आ जाएं और आपको समझ में आए कि वो क्वालिटी है क्या। That was number one. Second point जो मैंने आपके ग्रुप पे देखा है, मुझे लग रहा है कि आप लोग एक दूसरे से लड़ने में बहुत विश्वास करते हैं। आप ही में से किसी ने मुझे पूछा था कि सर पीपीडीटी में वो जो फिश मार्केट बन जाती है, how to come out of it. तो अभी आपको पता चल गया कि ग्रुप में ही आपकी फिश मार्केट बन रही है, because everybody is trying to criticise the other chaps. अगर किसी ने कोई गलत चीज़ भी बोली है और आपको वो पसंद नहीं आ रही है, you need not get up and speak your mind out on that, just ignore it. आप उसको कंस्ट्रक्टिवली बोल सकते हैं, भाई आपने जो बोला वो ठीक नहीं है, ये ऐसे होना चाहिए, रादर देन आप तो झगड़ा करने लग पड़े। और ये झगड़ा ही तो फिश मार्केट है। और एसएसबी में जब दो जने झगड़ा करेंगे किसी भी फोरम में, चाहे वो साइकोलॉजिस्ट के सामने है या आईओ के सामने है या जीटीओ के सामने है, या इवन मैंने आपको बोला था डाइनिंग हॉल में खाना खा रहे हैं या अपनी बैरक में शाम को सोने के पहले बैठे हैं या फ्री टाइम में बैठे हैं, जहां आपने यहाँ जहां पे भी आपने झगड़ा किया, जहां पे भी आपने कॉन्फ्लिक्ट किया, यू आर आउट. तो ये आप मत करिए। तो जहां तक एनएलपी टेक्निक्स का सवाल है, that you leave it to me. I know at what time आपको क्या बताना है और आप मेरी जो डायरेक्शंस हैं उसके हिसाब से चलिए। तो अभी coming back to last Zoom meeting, जब हमने टीएटी की बात करी थी तो मैंने आपको एक सिचुएशन दी थी कि आप सड़क पे जा रहे हैं और वहाँ पर आपको मिलता है एक भीड़ लगी हुई है, बीच में एक आदमी खून से लथपथ गिरा है और उसके ये पिक्चर है। अभी आप इस पिक्चर को बताइए क्या करना है, स्टोरी लिखनी है। तो आप में से कुछ लोगों ने स्टोरीज लिखी हैं, मैं कुछ पढ़ के आपको सुनाना चाहूँगा। Uh, सबसे पहले है, this picture shows a lady lying on the bed and there is a guy standing next to. और हमने इसमें अर्जेंसी वाली बनाई कि लेडी is your sister और she could be anybody but she is in distress. उसको हार्ट अटैक हो गया है, गिर गई है, टांग में फ्रैक्चर हो गया है, कुछ भी हो गया है। अभी यहाँ पे जब आप कहानी लिख रहे हो, पहले इनको इनका हीरो जो है, हीरो आप हो, जो जो जेंट है वो हीरो है, कौन सी एज है उसकी इंट्रोडक्शन दीजिए कि वो शायद मेडिकल कॉलेज का स्टूडेंट है, वो हो सकता है किसी एनसीसी का कैडेट है जिसको फर्स्ट एड सिखाई गई है, तो उन्होंने देखा जी उनको हार्ट अटैक हो गया है या टांग टूट गई है, फर्स्ट एड देनी है, इवैक्यूएट करना है। तो उसी तरीके से सेकेंडरी कैरेक्टर्स को भी जोड़िए।
ताकि आपका वो एक ग्रुप बने और आप उस ग्रुप के लीडर बने, और लीडर बन के आप वो लीडरशिप क्वालिटीज जो फैक्टर टू और थ्री में थी वो आप दिखा सकें। तो इस इसमें स्टोरी में भी आपने एनालाइज करने की कोशिश की है, आपने इसकी ऑर्गेनाइजिंग कैपेबिलिटी दिखानी है जो फैक्टर वन की है और फैक्टर टू थ्री की आपने बतानी है। तो I hope आप made my point very clear. Okay, another one is, this is written by, again नाम नहीं है मेरे पास, it says Vishna failed in her second year annual examination of graduation. So she was very sad, but her brother talked to her and gave advice to appear back in the exam. She agreed and made the routine join. तो ये भी एक एक जो एक एक रूटीन काइंड ऑफ आपने थीम बनाया है कि एग्जामिनेशन में फेल होगी और अगले साल पास होगी, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं, अगर वो अगले साल से अगले साल भी पास हो जाती।
No, sir.
हम्म?
Uh,
या बोलो।
it's not about uh, next year.
Okay
Uh, I mentioned that she gave appear in back paper examination.
Okay fine, whatever.
So that.
मेरे कहने का मतलब ये है कि जो मैं आपको पॉइंट सिखा रहा हूँ कि जो भी आप थीम ढूंढते हैं उस थीम में कोई कैलमिटी ढूंढिए जिसमें किसी की जान को नुकसान होने वाला हो, ताकि जब आप अपनी स्टोरी को लिखें तो आप एक ग्रुप बना सकें, ग्रुप में आपकी इफेक्टिवनेस आ सके। अगर वो अगर मान लो आप उसको नहीं भी बताते तो वो खुद भी सप्लीमेंट्री एग्जाम दे देती पढ़ के, आपके आपके लीडरशिप में क्या फ़ायदा हुआ? अगर आपने उसको इंस्टेड ऑफ एग्ज़ाम आपने उसको बीमार किया होता, टांग उसकी टूट गई है या ऐसी कोई <clears throat> अर्जेंसी वाली सिचुएशन क्रिएट करी होती, तो आप ग्रुप में सबको ऑर्डर्स देते हैं कि भाई तुम एम्बुलेंस को बुलाओ, जैसे एग्जांपल दे रहा हूँ, तुम उसको बुलाओ, तुम उसको बुलाओ, something which is life saving situation, something which is very very urgent. Okay, तो just see from that point of view, I am not saying your story is wrong, मैं आपकी सिर्फ स्टोरी को थोड़ा रिफाइन कर रहा हूँ ताकि जब वो साइकोलॉजिस्ट के सामने जाए तो उसको आपकी पंद्रह की पंद्रह क्वालिटीज़ यहाँ नजर आए स्टोरी के अंदर। ओके, चूंकि ये कहानी लिखनी है, आपने एक्चुअली ग्राउंड पे नहीं करना है, तो you have a leverage, आपके पास एक तरीका है कि आप, अगर मैं लफ्ज़ यूज़ करूं, आप किसी को बेवकूफ़ बना रहे हो। अगर क्वालिटी आप में नहीं भी है तो लिखते समय तो आपने लिख दिया ना, ग्राउंड पे शायद आप ना भी करो, बट ऐसा नहीं होगा। जो मैं आपकी ट्रेनिंग कर रहा हूँ, जो मैं टेक्निक्स बीच बीच में लगाता हूँ, वो आप में सब क्वालिटीज़ अपने आप आ जाएंगी, provided you understand what you saying. Okay, now let's see what is the next story. एक और देखते हैं। Okay, this is Rahul Nikhil. Rahul is the student of class 9. Every day he goes to school, but today he did not go because today in the morning, uh, her mother थोड़ी हुई यार राहुल की, says that she is suffering from headache and she has not been able to prepare her lunch. After some, some time Rahul take a thermometer. देखो फिर वही मदर को आपने हेडेक दे दी है, you can make it little more serious thing, और फिर आपने उसको थर्मामीटर दिया, बिल्कुल ठीक किया, पर सारा काम आप खुद ही करे जा रहे हैं। तो अभी तक मैंने जो चार पांच स्टोरीज आपकी पढ़ी हैं, तो ये आप देखिए, आप सारा का सारा काम जो है खुद ही करे जा रहे हैं। तो आपने जब स्टोरी लिखनी है, आपने सेकेंडरी कैरेक्टर्स को अंदर लाना है।
So first deformity in the story is, जब जो मैंने अभी तक डिस्कस किया है, आपने जो अपने आप को डिस्क्राइब करना है, जो अपनी एज देनी है, शायद खुद ही बोलो। अब अगर आपको समझ में नहीं आ रहा, आप बोलो कि गवर्नमेंट कॉलेज का मैं स्टूडेंट हूँ, सेकेंड ईयर का, थर्ड ईयर का, फर्स्ट ईयर का, और मैं फ़लाने शहर में रहता हूँ, और मैं सुबह नौ बजे एनसीसी का एग्ज़ाम देने जा रहा था, ये हो रहा था, तो ये हुआ, तो मदर बीमार हो गई, या सिस्टर की टांग टूट गई, या सड़क पे कोई मिला, मतलब कोई अर्जेंसी। फिर जब उस उस चीज़ को आपने जब करना है तो सब कुछ अकेले करोगे तो आपको वो साइकोलॉजिस्ट सेल्फिश मांगे मानेगा, जो कि एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है फ्रॉम एसएसबी और even for the sake of armed forces. आपने अपने आप को एक ग्रुप मैन, एक ग्रुप लीडर बताना है, ठीक है, वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो वो आप सेकेंडरी कैरेक्टर्स अगर फोटो में नहीं भी हैं तो आप उनको ऐड कर सकते हो, क्योंकि ये आपके पास एक लीवरेज है। I hope I made myself clear. वो बोला सामने आप बाज़ार में हैं, बाज़ार में केमिस्ट की दुकान तो होनी चाहिए, तो रियलिस्टिक था, बोला केमिस्ट की दुकान पर जाइए आप फर्स्ट एड ले आइए। तो ये उसके उसने ग्रुप में क्या इनिशिएटिव दिखाया, एक कॉन्फिडेंस दिखाया, और अपनी जो इफेक्टिवनेस थी ग्रुप के ऊपर फैक्टर थ्री की वो भी दिखाई। फिर उसने मेडिकल एड ऑर्गेनाइज करी, फैमिली को बताया, पुलिस को बताया, जो एक लीगल प्रोविजन है, तो ऑर्गेनाइज भी सब कुछ कर लिया। और फिर उसने सबको अपना डिस्क्रिप्शन सबको बताया कि आप ये करिए, आप ये करिए, आप वो करिए, अच्छा हम मिलके ही करते हैं। तो ये सब उसका पावर ऑफ एक्सप्रेशन था। तो इस तरह से जो फैक्टर वन था सारा कवर हो गया। तो ये भी आपने उसके, जैसे मैंने इस, इसके, इसके ऊपर, can we show this page somewhere, can they see? आप देख सकते हो ये पेज? यस नो, लिख दो वहाँ पे चैट में यस। ओके, तो सी ये खाने बनाए हैं मैंने, ये कॉलम्स बनाए हैं, इसके आगे क्या क्या हुआ है वो लिखा है। तो इस तरीके से अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो मैंने बोला था पहली बार स्टोरी लिखने में शायद तीस मिनट लगेंगे, पर ये तीस मिनट घटते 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 आपको आ जाएगा तीन मिनट पे या ढाई मिनट पे। और ये जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ ये भी एक एनएलपी की टेक्निक है। तो ये फैक्टर वन, वन की बात होती है। अभी let's see where does the factor two come in. Factor two मैंने दूसरा लिखा है इसके ऊपर, that is social adjustability, adjustment. तो first factor is social adaptability. अब अडेप्टेबिलिटी मीन्स कि वो एक ग्रुप में एक, एक वो था, एक्सेप्टेबिलिटी थी कि ग्रुप में आप, आप गए, आप भी जाके अकेले चुप करके खड़े हो गए भीड़ में, तो ठीक है होएगा, देखा देखे जाएगा, कोई, कोई ना कोई तो करेगा ही करेगा। अगर आपका ये एटीट्यूड होता मीन्स आपकी अडेप्टेबिलिटी ज़ीरो है। मगर यहाँ पे हीरो ने क्या किया, being an N C cadet, N C C cadet, he could be part of the group, and after he realise कि क्राइसिस है और किसी की जान बचानी है, वो आगे जाके उसने इनिशिएटिव लेके बोलना शुरू कर दिया। तो that means उसने अपनी सोशल अडेप्टेबिलिटी दिखाई। और अगर वो नहीं दिखाता तो वो भी जैसे दस पंद्रह लोग भीड़ में अभी तक खड़े थे वहाँ पे, तो ये भी एक भीड़ में खड़ा हो जाता। तो वो साइकोलॉजिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी रिजेक्शन का कारण बनता। तो सेकंड वाज the cooperation.
नाउ जैसे आपने कहानियाँ लिखी हैं, आपने सब कुछ खुद ही करा है, बट इस कहानी में आपने देखा कि उसने किसी को बोला कि आप दुकान पे जाइए, किसी को बोला एम्बुलेंस बुलाइए, किसी को बोला पुलिस बताइए, तो ये एक दूसरे के साथ ग्रुप में मिलके कोऑपरेशन कर रहे थे। उसी तरह से उसने सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाई। अभी उसके आने से पहले पंद्रह लोग वहाँ खड़े थे, तो किसी ने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दिखाई कि भाई इस बच्चे की जान बचानी है या आदमी की जान बचानी है तो कुछ एक्शन करते हैं, तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो ये आपका फैक्टर टू कवर हो गया। अगर आप इसको देख सकते हैं तो आप देखिए, मैंने ये फैक्टर टू में पहला पॉइंट था social adaptability, cooperation and final was responsibility, और उसके आगे क्या क्या टेक्स्ट है जो इस कहानी के अंदर ऑलरेडी लिखा हुआ है। This is for you to understand. Is that clear to you all?
Yes, sir.
Okay. Similarly now come to factor three, that is social effectiveness.
Yes, sir.
तो इसमें फर्स्ट पॉइंट क्या है? इनिशिएटिव। तो अभी वहां पे पंद्रह लोग खड़े थे, कोई नहीं हिला, इनिशिएटिव सिर्फ इसी ने दिखाया। तो इसमें Vijay displays initiative in the group to take the lead in the process of saving the life. Okay, second था कॉन्फिडेंस। तो Vijay displays confidence knowing fully well that he could take action to save life. उसको पता था कि मैं ये मैं ज़िंदगी बचा सकता हूँ। वो जो दस पंद्रह लोग बाकी खड़े थे वो एसएसबी के हिसाब से रिजेक्ट हैं, उन्होंने किसी ने कुछ नहीं किया, ना उनमें कॉन्फिडेंस था ना उनमें इनिशिएटिव था। और अगेन स्पीड ऑफ डिसीजन, वहाँ पहुँचते ही उसने अगले दस पंद्रह सेकंड में इस चीज़ को असेस किया, परसीव किया, भाई यहाँ कुछ प्रॉब्लम है, अर्जेंसी है, कैलमिटी है, क्राइसिस है, इसको हमने सॉल्व करना है। तो Vijay took immediate steps to ask his fellow mates कि तुम ये करो, तुम ये करो, तुम वो करो। तो ये उसने अपना स्पीड ऑफ डिसीजन दिखाया। तो ये मैंने लिखा हुआ है factor three, social effectiveness, initiative, confidence, speed of decision, और आगे इनका टेक्स्ट लिखा हुआ जो स्टोरी के अंदर है। सिमिलरली नेक्स्ट पॉइंट जो है फैक्टर थ्री के हैं, इन्फ्लुएंसिंग द ग्रुप. उसके अंदर इतनी इतनी पावर थी, चार्म था। जब वो लड़का वहाँ गया अपनी यूनिफॉर्म में होगा या जिसमें भी होगा, वो उसको बोल सका लोगों को, भैया देखो ये आदमी की हमने जान बचानी है और आप मेरी हेल्प करो। तो जैसे ही उसने इंस्ट्रक्शंस देनी शुरू की, लोगों ने उसको सुनना शुरू किया। That means he could influence the group. फिर उसके बाद उसने लाइवलीनेस दिखाई। वो अगर उसने देखा कि खून में कोई है तो उसको खुद को वो नहीं हुआ, वो वो बड़ा यानी कि लाइवली था, वो दुखी नहीं हुआ, रोना शुरू नहीं कर दिया खून देखे, खून देखते ही। या उसने देखा कि भाई कोई आदमी मरने वाला है या उसकी कोई प्रॉब्लम है तो उसने रोना शुरू नहीं कर दिया। उसने बोला नहीं नहीं मैं तो एनसीसी का कैडेट हूँ, मैं तो कुछ कर सकता हूँ। तो उसने फटाफट अपना करता है कि लोगों को बोला कि आप ये करिए, आप ये करिए, आप ये करिए, इस तरीके से इंस्ट्रक्शंस पास करनी शुरू कर दी और एक लाइवलीनेस दिखाई। फिर उसी तरह से फैक्टर फोर, फैक्टर फोर होता है डायनामिज्म। तो फर्स्ट पॉइंट is determination.
तो उसने डिटर्मिन्ड होके बोला कि भैया जब तक ये लड़का यहाँ से इसको फर्स्ट एड दे करके एम्बुलेंस बुला के जब तक हम डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे वहाँ तक मैं जाऊँगा, डिटर्मिन्ड हूँ, मैं छोड़ के आऊँगा। डॉक्टर से भी बात कर ली, उसको बता भी दिया क्या प्रॉब्लम है, और वहाँ पे कैजुअलिटी को ले जा करके डॉक्टर के सामने रख के वहाँ खड़े होके पूरा डिटर्मिन्ड तरीके से पूरा का पूरा जो एक एक्शन था वो पूरा किया। वो जो पंद्रह लोग बाहर खड़े थे उसमें से उसके साथ कोई आया कोई नहीं आया, शायद एक या दो आदमी आए होंगे। तो वो आपने डिटर्मिनेशन दिखाई। Then he had the courage, next point कि हिम्मत थी कि भाई मैं कर सकता हूँ, मैं करूँगा, मेरे अंदर करेज है। तो करेज भी उसने आप करते शुरू चल जाओगे, आपको समय लगेगा, पर पहले दिन ही आप बोलो कि मैं तीन मिनट में स्टोरी लिखूंगा, ये गलत एटीट्यूड है। आप बोलो मैं आधे घंटे में लिखूंगा, वो चार हेडिंग्स के अंदर और ये पंद्रह हेडिंग्स के अंदर उनको लिख के डालूंगा, तो आपको समझ में आनी शुरू हो जाएगी। और दूसरा, जब आपको समझ में आनी शुरू हो जाएगी, आपने लिख लिया होगा, तो आपसे कोई पॉइंट मिस आउट भी नहीं होगा। आप जब सेकेंडरी कैरेक्टर्स को इकट्ठा करेंगे, आपका ग्रुप बनाएंगे, तो आपका फैक्टर थ्री फोर टू थ्री कवर हो जाएगा। आप प्लानिंग करेंगे तो फैक्टर वन आ जाएगा। जब आप उसको पूरा करेंगे तो आपका फैक्टर फोर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपकी जो स्टोरी बनेगी वो साइकोलॉजिस्ट को एक्सेप्टेबल होगी। और इसके अलावा मैं आपको कुछ डूज एंड डोंट्स बताऊंगा, जो आप लिखना चाहते हैं लिख लीजिए। और एक मिनट, या पहले हम करते हैं कि आपने क्या क्या अच्छा पहले पहले let's go for the dos. तो डूज मैंने आपको बोला है कि आपने अपने हीरो की स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन देनी है, उसकी प्लेस, क्वालिफिकेशन, जगह का नाम, फैमिली के बारे में, और वो डिस्क्रिप्शन में नहीं देना है, वो एक ही लाइन में आना चाहिए। जैसे मैंने किया हुआ है, student of government degree college Darbhanga, NCC cadet going for a practical exam of C certificate, खत्म। आपने बता दिया कि वो एनसीसी कैडेट है, उसमें जितनी भी चीज़ें एक एनसीसी कैडेट में होनी चाहिए वो सब हैं। यहाँ बोल दीजिए क्रिकेट टीम का कैप्टन, बास्केटबॉल टीम का captain, that means is a sportsman, उसके अंदर सारी QUALITIES हैं। ठीक है, कॉलेज का स्टूडेंट है, स्कूल का स्टूडेंट है, एक क्रिकेट टीम का मेंबर है, इंडिया टीम का मेंबर है, या आपके लोकल क्लब का मेंबर है, कोई बात नहीं, तो वो सारी QUALITIES अपने आप आ जाएंगी।